एक कुवारी लड़की के शारेरिक शोशिन के बाद जब लड़की मा बन गई तो परिजनों ने आरोपी के खिलाफ थाने में शिकायत दर्च कराई और कुवारी मा बनी लड़की को न्याई नहीं मिला और इसी बीच आरोपी फरार हो गया तो पीदता ने मुझवफर पुर के अस्सपी से न्याई की गुहार लगाने पहुच गई और आत्म दाकी धमकी देने लगी। देखिए मुजफरपुर से एक कुवारी मा बनी लड़की की दर्द भरी दास्ता बिहार के मुजफरपुर के बोच्छा थाना इलाके में शादी का जहासा देकर एक लड़की के साथ एक यूवक ने काफी दिनों तक दुशकर्म किया और जब लड़की गर्भवती हो गई तो आरोपी यूवक ने शादी से इनकार कर दिया बिन बियाही मा बनने के दंश से पीडित लड़की ने मामले को लेकर न्याय की गुहार लगाने बोच्छा थाना पहुची और दुशकर्मी यूवक के खिलाफ मामला दर्च कराया लेकिन सुसाशन की सरकार में दुशकर्म के बाद गर्भवती पीडिता न्याय की गुहार लिकाती रही पर थाने ने दुशकर्मी यूवक के खिलाफ कारवाई नहीं की थाने का चक्कर लगा कर ठक गई पीड़िता को जब नयाय नहीं मिला तो अंत में ठक हार करके सीने रस्पी के पास पहुची और कहा कि उसे दुशकर्मी से नयाय नहीं मिला तो नवजाज संग आत्मदाह कर लेगी बिन ब्याही मा बनी इस लड़की की धमकी ने भी पुलिस प्रशाशन की आखे नहीं खोली और पीड़िता नयाय के लिए दर दर भटक रही है आपको बता दे कि शादी का जहासा देकर एक दुशकर्मी ने एक नाबालिक से शादी के नाम पर डेड़ साल तक शारेरी संबंद बनाया इस दौरा नाबालिक गर्वती हो गई इसकी चानकारी होने पर पीड़ित परवार ने पहले ग्रामिन स्थर पर मामले को पंचायत कराने की कोशिश की पर दुशकर्मी शादी से इनकार करता रहा लिहाजा पीड़िता के परिजनों ने बोच्छा थाना में मामला दर्च करा दिया पर पीड़ता को पुलिस ने भी कोई मदद नहीं की कि तब न्याय की आस में पीड़ता की मा ने SSP से न्याय की गुहार लगाई न्याय नहीं मिलने पर पीड़ता बच्ची के साथ आत्मदा करने की चितावनी पुलिस को दे दी नहीं सुन्बाई लिया, सुन्बाई नहीं लिया है, आप है बेटी के साथ नहीं होगा सोगिया तो हम अपना जान खुबान कर लेंगे ने इस वाभी तक के इस मामले में जो मामला आप कहा रहे हैं उसको पुलिस ने F.I.R. भी दर्च किया हुआ है और ये बताया जा रहा है कि बोचाहा पुलिस स्टेशन के एरिया में ये मामला आया है पुलिस विल जो लड़की है और अजसे प्रेग्नेंट भी हो गई है और इसमें जो है उसमें पूरा मामला मामला हो गया, उसके बाद में उन्हों इसमें एक मामले में अप्रिकेशन दिया जिसमें पुलिस ने F.I.R किया, ये नेम्ड परसन उनकी फैमिली परसन का नाम बताया गया था इसमें, इसमें एक परसन को अरेस्ट भी कर लिया है और जिसका वो नाम ले रहे हैं, वो भी माइनर लड़का है, उसके बारे में फुल सबी तरीके से जाच करेगी इसमें इसके अलावा जो भी तरीके के साइन्टिफिक इन्वेस्टिकेशन टूल से अधा की धंकी के बाद SSP जैंत कांत ने मामले में FIR दर्च करवाई पुलिस आरोपित दुशकर्मी की गरिफतारी के लिए चापे मारी कर रही है खुलाश्ता के लिए इशका के साथ मुझफर पुर से संजीव कुमार की रिपोर्ट